हेलो गाइस, कैसे हैं आप लोग? मैं Satendra Kumar, faculty of chemistry, आप सभी का स्वागत करता हूं अपने YouTube channel Satender sir classes पर। बेटा वीडियोस को आप शेयर नहीं कर रहे हो, वीडियोस को शेयर जरूर करें, ठीक है। देख रहे हो कि हर चीज़ आपको एक प्रॉपर तरीके से जैसे बैच में पढ़ाया जाता है वैसे ही आपको पढ़ाया जा रहा है, ठीक है ना। और आपका टाइम भी सेव हो रहा है, ठीक है ना। बहुत जल्दी सिलेबस भी कंप्लीट होगा, क्योंकि रिकॉर्डिंग में क्या होता है बेटा, आप लोगों को लगता है घंटा, लेकिन उसमें टाइम ज़्यादा लगता है, जैसे कुछ चीज़ें लिखनी पड़ती है, ठीक है ना, ताकि आप लोगों का टाइम बचा सके, आपका जल्द से जल्द सिलेबस कंप्लीट करा सके, इसीलिए ऐसा किया जा रहा है, ठीक है। नहीं तो दूसरा बार टाइम की भी थोड़ी शॉर्टेज है, ये भी बोल सकते हो, नहीं तो लाइव आके भी पढ़ा देते, कोई दिक्कत नहीं। चलिए आएंगे बीच में लाइव। चलिए स्टार्ट करते हैं। तो आज का जो हमारा टॉपिक रहेगा बेटा वो रहेगा कंडक्शन। कंडक्शन बोल लीजिए या कंडक्टेंस बोल लीजिए, ठीक है। तो कंडक्टेंस का बेसिकली मतलब क्या होता है, फ्लो ऑफ इलेक्ट्रिसिटी, ठीक है ना, इलेक्ट्रिसिटी का बहना, ठीक है। अब ये इलेक्ट्रिसिटी इलेक्ट्रॉन्स के थ्रू भी जा सकती है और आयंस के थ्रू भी जा सकती है। अगर हम कोई मेटल लेते हैं, मेटल से इलेक्ट्रिसिटी जो फ्लो करती है बेटा, उसमें किसका रोल होता है, फ्री इलेक्ट्रॉन्स का। अगर आप किसी मेटल को बैटरी से कनेक्ट करते हो तो उसमें से जो इलेक्ट्रिसिटी फ्लो करेगी वो किस पर डिपेंड करेगी, नंबर ऑफ फ्री इलेक्ट्रॉन्स पर डिपेंड करेगी। वहीं अगर आप किसी सॉल्यूशन से इलेक्ट्रिसिटी को फ्लो कराना चाहते हो तो सॉल्यूशन के अंदर इलेक्ट्रिसिटी को फ्लो कौन कराता है बेटा, आयंस कराते हैं, ठीक है ना। तो मेटल्स के थ्रू इलेक्ट्रिसिटी इलेक्ट्रॉन्स के थ्रू फ्लो होती है और सॉल्यूशन के अंदर इलेक्ट्रिसिटी जो होती है वो किसके थ्रू फ्लो होती है, आयंस के थ्रू फ्लो होती है, ठीक है। तो जब ये इलेक्ट्रिसिटी फ्लो होती है मेटल्स के थ्रू, यही क्या कहलाती है आपके मेटेलिक कंडक्टेंस, ठीक है। और जो सब्सटेंस होता है वो कहलाता है मेटेलिक कंडक्टर। और वहीं सॉल्यूशन से फ्लो करती है तो उसको क्या बोलते हैं हम, इलेक्ट्रोलाइटिक कंडक्टेंस। तो आज हमें ये पढ़ने हैं, ठीक है ना। तो देखते हैं बेटा मेटेलिक कंडक्टेंस की डेफिनेशन लिखते हैं। The conductance, the conductance due to, due to flow of electrons, due to flow of electrons, the conductance due to flow of electrons is known as, is known as metallic or electronic conductance, is known as metallic conductance, ठीक है ना। इसके बारे में और भी बाकी चीज़ बात करेंगे, लेकिन ये आपको मेनली फिजिक्स में आता है। हमा-, हमारे लिए इंपॉर्टेंट क्या है, इलेक्ट्रोलाइटिक कंडक्टेंस है। फिर भी मैं आपको बता देता हूँ, फिजिक्स में आप लोगों ने पढ़ा होगा बेटा, अगर हम टेम्परेचर को बढ़ाते हैं तो टेम्परेचर को बढ़ाते हैं तो कर्नल्स जो होते हैं वो क्या करते हैं, वाइब्रेट करते हैं। वाइब्रेट करने से क्या होगा उनका, वे इलेक्ट्रॉन के मोशन में डिस्टर्बेंस क्रिएट करेंगे, और इलेक्ट्रॉन के मोशन में अगर डिस्टर्बेंस क्रिएट करेंगे तो रेजिस्टेंस बढ़ेगा। टेम्परेचर बढ़ने से रेजिस्टेंस बढ़ता है, तो ये जो मेटेलिक कंडक्टेंस होता है ये क्या हो जाएगा, घट जाएगा, ठीक है ना। फिजिक्स में आता है, फिजिक्स में आप अच्छे से डिटेल में पढ़ोगे, ठीक है ना, कि टेम्परेचर बढ़ेगा तो रेजिस्टेंस बढ़ता है। मैं आपको बता भी देता हूँ, देख लीजिए।
देखिए ये होते हैं कर्नल्स। पहले इलेक्ट्रॉन क्या था बेटा, फ्रीली जा रहे थे, इलेक्ट्रॉन जो थे वो फ्रीली जा रहे थे, लेकिन अगर आपने इसका टेम्परेचर बढ़ा दिया तो टेम्परेचर बढ़ाने से क्या होगा, ये जो कर्नल्स थे ये वाइब्रेट करना स्टार्ट करेंगे, ये जो कर्नल्स हैं ये वाइब्रेट करना स्टार्ट करेंगे, और अगर ये वाइब्रेट करेंगे तो अब क्या इलेक्ट्रॉन फ्रीली जा पाएगा, नहीं जा पाएगा। तो इसीलिए बोलते हैं कि जब हम टेम्परेचर बढ़ाते हैं तो मेटल्स का जो रेजिस्टेंस होता है वो बढ़ता है, जिसकी वजह से उनका कंडक्टेंस कम हो जाता है, इलेक्ट्रिसिटी फ्लो ऑफ इलेक्ट्रॉन्स कम हो जाता है। ठीक है, चलिए इलेक्ट्रोलाइटिक कंडक्टेंस और ये आयनिक कंडक्टेंस का मतलब क्या होगा, ये किसके लिए डिफाइन होता है बेटा, सॉल्यूशन के लिए डिफाइन होता है। ठीक है, किसके लिए डिफाइन होगा, सॉल्यूशन के लिए डिफाइन होगा, ठीक है ना, या इलेक्ट्रोलाइट के लिए बोल सकते हो, डिफाइन होगा। ठीक है, तो इसमें क्या होता है, जैसे ही आप किसी इलेक्ट्रोलाइट को सॉल्यूशन में डालोगे या सॉल्वेंट में डालोगे, ठीक है ना, जैसे आपने किसी सॉल्यूट को सॉल्वेंट में डाला, ठीक है, अब वो उसके अंदर जाकर, अब डिपेंड करता है वो डिसोसिएट होगा या नहीं होगा। अगर इलेक्ट्रोलाइट है तो वो डिसोसिएट होगा। इलेक्ट्रोलाइट के डेफिनेशन क्या होती है सुन लीजिए, बड़ा काम आएगा अभी। इलेक्ट्रोलाइट बेटा क्या होते हैं, इलेक्ट्रोलाइट वो सब्सटेंस होते हैं जिसमें से अगर आप इलेक्ट्रिसिटी को पास करोगे, किसी सब्सटेंस से अगर आप इलेक्ट्रिसिटी को पास करते हो तो वो आयंस में डिसोसिएट हो जाए, उन्हें बोलते हैं हम इलेक्ट्रोलाइट्स। ठीक है, अब ये दो तरीके के होते हैं, एक होते हैं स्ट्रॉन्ग इलेक्ट्रोलाइट्स, एक होते हैं वीक इलेक्ट्रोलाइट्स। अगर किसी सब्सटेंस से आप इलेक्ट्रिसिटी, इलेक्ट्रिसिटी पास कर रहे हो तो वो सारा का सारा आयंस में टूट जाए, मीन्स जितने आयंस से वो बना था वो सारे के सारे आयंस अलग हो जाएँ, तो वो क्या कहलाएगा आपका स्ट्रॉन्ग इलेक्ट्रोलाइट। और अगर सारे आयन डिसोसिएट ना हो तो वो कहलाता है वीक इलेक्ट्रोलाइट। ठीक है, तो ये जो इलेक्ट्रोलाइटिक कंडक्टेंस होगा ये किसकी वजह से होता है बेटा, ये आयंस की वजह से होता है। ठीक है, तो लिखोगे next, the conductance, the conductance is due to ions of a substance, the conductance due to ions of a substance is known as, is known as electrolytic conductance, is known as electrolytic conductance. अब इसमें क्या होगा बेटा, सब्सटेंस डिकम्पोज होगा, क्योंकि अगर सब्सटेंस डिकम्पोज नहीं होगा तो वो आयंस में नहीं आएगा, और आयंस में नहीं आएगा तो इलेक्ट्रोलाइटिक कंडक्टेंस का कोई मतलब ही नहीं। तो इलेक्ट्रोलाइटिक कंडक्टेंस में क्या होगा, जिस भी सब्सटेंस का इलेक्ट्रोलाइटिक कंडक्टेंस होगा उसका डिकम्पोजिशन जरूरी है, क्योंकि डिकम्पोजिशन से क्या होगा, वो आयंस प्रोड्यूस करेगा। तो लिखो in this A substance undergoes decomposition. In this a substance undergoes decomposition. Theoretical topic है बेटा ये, ठीक है ना, आगे आगे न्यूमेरिकल वाला पार्ट भी आएगा, ठीक है। तो इसमें क्या होगा, सब्सटेंस किसके थ्रू होगा, डिकम्पोजिशन के थ्रू आयंस में टूटेगा, ठीक है ना। उसके बाद इलेक्ट्रोलाइटिक कंडक्टेंस का रोल आएगा, ठीक है। अगर हम इसके बात करें, ये जो इलेक्ट्रोलाइटिक कंडक्टेंस होता है ये किस किस फैक्टर पर डिपेंड करता है, तो देखिए चार फैक्टर पर डिपेंड करता है जो आपका, क्योंकि ये हमारा मेन पार्ट ये है, मेटेलिक कंडक्टेंस तो फिजिक्स का पार्ट है, हमारे इलेवंथ में सॉरी हमारे ट्वेल्थ में केमिस्ट्री का पार्ट नहीं है, ठीक है ना। तो थोड़ा बहुत उसके बारे में था, बता दिया था कि आप डिफ्रेंशिएट कर पाओ दोनों में, मेटेलिक और इलेक्ट्रोलाइटिक कंडक्टेंस में अंतर क्या होता है। तो ये चार फैक्टर पर डिपेंड करता है बेटा, solute solute interaction, solvent of ions, solvent solvent interaction, temperature. अब ये इन फैक्टर पर कैसे डिपेंड करता है, अब इसके बारे में हम बात करते हैं, ठीक है। जैसे अगर एक बार मैं आपको बता देता हूँ टेम्परेचर का फैक्टर यहाँ पर मैं एक्सप्लेन करूंगा, यहाँ पर मैं लिख देता हूँ, जैसे मैंने यहाँ पर लिखा था ना टेम्परेचर का बताया था, अभी उसको एक्सप्लेन करेंगे, फिलहाल आप पॉइंट लिख लोगे। तो जैसे जैसे हम टेम्परेचर बढ़ाते हैं, टेम्परेचर बढ़ाएंगे तो आयंस की जो काइनेटिक एनर्जी है बेटा वो बढ़ती है, काइनेटिक एनर्जी ऑफ आयंस क्या हो जाएगी, इंक्रीज होगी। टेम्परेचर बढ़ाने से क्या होगा, यही फैक्टर यहीं पर देख लीजिए, जैसे जैसे आप टेम्परेचर बढ़ाओगे तो आयंस की क्या होगी बेटा, काइनेटिक एनर्जी बढ़ेगी, क्योंकि टेम्परेचर और काइनेटिक एनर्जी में डायरेक्ट रिलेशन होता है। काइनेटिक एनर्जी बढ़ने का मतलब क्या हो गया, उनकी मोबिलिटी बढ़ेगी। अब ये आयंस है तो यहाँ पर बोल देते हैं हम आयनिक मोबिलिटी। आयनिक मोबिलिटी मतलब उनकी बहने की स्पीड जो है वो बढ़ेगी, और बहने की स्पीड बढ़ रही है तो इसका मतलब कंडक्टेंस इंक्रीज होगा। तो इलेक्ट्रोलाइटिक कंडक्टेंस ये क्या होगा, इंक्रीज होगा, ठीक है। अगर हम डिफरेंस में आगे लिखवाऊंगा तो मेटेलिक कंडक्टेंस में एक बात बताइए, मेटेलिक कंडक्टेंस में क्या मैटर फ्लो करता है? देखिए मैं आपको बताता हूँ। जैसे आपने एक वायर को, एक कोई वायर है, ठीक है ना, उसको बैटरी से कनेक्ट कर दिया, एक वायर को आपने बैटरी से कनेक्ट कर दिया, किसी सब्सटेंस को, मेटेलिक सब्सटेंस को बैटरी से कनेक्ट कर दिया, तो बैटरी क्या करती है, एक एंड उसका इलेक्ट्रॉन देगा और दूसरा एंड उसका इलेक्ट्रॉन लेगा बेटा। जैसे अगर हम बात करें ये बैटरी है, तो एक एंड इसका इलेक्ट्रॉन देगा और दूसरा करंट इसका इलेक्ट्रॉन लेगा। तो अब ये जिस भी चीज़ से कनेक्टेड है, जिस भी चीज़ से ये आपकी कनेक्टेड है, तो ये इलेक्ट्रॉन, अब ये जो वायर है बेटा, मेटेलिक वायर लेंगे, ठीक है, तो मेटेलिक वायर के अंदर भी क्या होंगे, इलेक्ट्रॉन्स प्रेजेंट होंगे, फ्री इलेक्ट्रॉन्स होंगे। तो यहाँ से जो इलेक्ट्रॉन निकलेंगे वो क्या करेंगे, इसके अंदर के जो इलेक्ट्रॉन्स हैं उनको पुश करेंगे। क्या करेंगे, उसको पुश करेंगे। देखिए बहुत बढ़िया चीज़ मैकेनिज्म बता रहा हूँ, ठीक है, आपने पहले नहीं सुना होगा, ठीक है ना। ये जो वायर है, जैसे अगर मैं आपको और अच्छे से एक्सप्लेन करता हूँ, जैसे मान लीजिए वायर मैंने ले लिया बेटा, ये एक वायर है, इसके अंदर इलेक्ट्रॉन्स प्रेजेंट, बैटरी से इलेक्ट्रॉन आया, आएगा तो वो इस इलेक्ट्रॉन को पुश करेगा, ये इसको पुश करेगा, ये इसको पुश करेगा, ये इसको पुश करेगा, तो ये इलेक्ट्रॉन पुश पुश करते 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 इस तरीके से यहाँ पर पहुंचेंगे, ठीक है। इसलिए बोलते हैं कि बैटरी के एक एंड से जितने इलेक्ट्रॉन निकलेंगे उतने ही इलेक्ट्रॉन उसको दूसरे एंड से वापस मिल जाएंगे। एक तरीके से क्या हो रहा है, ये पुश करते करते हुए चलेंगे, जो यहाँ पर होगा वो अगले को पुश करेगा, वो अगले को, अगले को, अगले को, अगले को, इस तरीके से इलेक्ट्रॉन का मोशन होता है, ठीक है। तो आप इसमें कहीं भी देखिए, ये जो सब्सटेंस था, ये जो मैटर था, ये कहीं पर फ्लो किया इसने, जितना मैटर यहाँ पर है उतना ही मैटर है यहाँ पर है। फ्लो क्या कर रहे हैं, सिर्फ इलेक्ट्रॉन का पुश हो रहा है, मैटर कहीं पर फ्लो कर रहा है नहीं कर रहा है, ठीक है। तो इसलिए हम इसमें बोलते हैं इसमें मैटर का फ्लो नहीं होता। जबकि इलेक्ट्रोलाइटिक कंडक्टेंस में क्या होता है, मैटर फ्लो करता है। इलेक्ट्रोलाइटिक कंडक्टेंस में क्या करता है, मेटल फ्लो, फ्लो करता है। आयंस फ्लो कर रहे हैं ना बेटा, आयंस क्या मैटर है, तो अगर आयंस फ्लो कर रहे हैं तो मैटर फ्लो कर रहा है। तो जो आपका मेटेलिक कंडक्टेंस होता है इसमें मैटर फ्लो नहीं करता, ठीक है ना। जबकि इलेक्ट्रोलाइटिक कंडक्टेंस में क्या करता है, मैटर फ्लो करता है, ठीक है। तो लिखोगे in this matter flows, in this matter flows, ठीक है। होपफुली थोड़ा जल्दी में बताया क्योंकि इंपॉर्टेंट नहीं है इतना खास, ठीक है, लेकिन आपको समझ में आया होगा, ठीक है। और यहाँ पर क्या होगा, अच्छा एक मिनट, क्या लिख दिया, मैटर डज नॉट फ्लो आएगा बेटा, in this matter, sorry it's my mistake, पछतावा करना पड़ेगा, कर लिया लीजिए, मैटर डज नॉट फ्लो, ठीक है, इसमें मैटर फ्लो नहीं करेगा। चलिए लिखोगे इन दिस मैटर फ्लोज, ठीक है। चलिए अब फैक्टर्स के बारे में बात करते हैं बेटा, देखिए, ठीक है। तो इलेक्ट्रोलाइटिक कंडक्टेंस चार फैक्टर पर डिपेंड करता है, एक एक करके सबको देखते हैं। तो सबसे पहले आता है सोल्यूट सोल्यूट इंटरेक्शन, ठीक है ना, सोल्यूट सोल्यूट इंटरेक्शन। मान लीजिए आपने कोई सोल्यूट लिया ए बी, आपने कोई सोल्यूट लिया ए बी, ठीक है। अगर इस सोल्यूट और ये जो सोल्यूट के जो पार्टिकल्स हैं, अगर इनके बीच में बेटा इंटरेक्शन ज़्यादा होगा, अगर ये जो इंटरेक्शन है अगर ये स्ट्रोंग हुआ, अगर इनका इंटरेक्शन जो है, इनके बीच में जो फोर्स है वो ज़्यादा पावरफुल हुआ, ज़्यादा पावरफुल हुआ, तो आयनिक मोबिलिटी पर क्या इफेक्ट पड़ेगा। एक तो बेटा अगर आप इनको अलग कर दो, दोनों को अलग करके फ्लो कराओ और एक को जोड़ के फ्लो कराओ, ठीक है ना, मीन्स एक इनका बॉन्ड को तोड़ दो, जो बॉन्ड तो बिल्कुल तोड़ दिया उसको। कई बार ऐसा होता है कि आपने सोल्यूट को किसी सोलवेंट में डाला, वो उसके, वो उसको कंप्लीट डिसोसिएट नहीं करा पाया। जैसे एसिटिक एसिड को आप वाटर में डालोगे, एसिटिक एसिड एक वीक इलेक्ट्रोलाइट होता है, ठीक है, तो वो कंप्लीटली डिसोसिएट नहीं होगा, कंप्लीटली डिसोसिएट नहीं होगा तो उसके पार्टिकल्स के बीच में इंटरेक्शन बने रहेंगे, मीन्स इन दोनों के बीच में इंटरेक्शन बने रहेंगे। तो क्या इस इंटरेक्शन की वजह से जितना उसे फ्लो करना चाहिए था, जितना पावरफुली वो फ्रीली फ्लो कर सकता था, क्या वो उतना पावरफुली फ्लो कर पाएगा? नहीं कर पाएगा। तो अगर सोल्यूट सोल्यूट के बीच के इंटरेक्शन ज़्यादा है तो आयनिक मोबिलिटी क्या हो जाएगी, कम हो जाएगी, और अगर आयनिक मोबिलिटी कम हो गई तो इलेक्ट्रोलाइटिक कंडक्टेंस ईसी ये भी क्या हो जाएगा बेटा, कम हो जाएगा। ये पेपर में आज तक कभी ये क्वेश्चन आया नहीं है, ठीक है ना। आ भी जाए तो यही चीज़ आपको थ्योरी में लिखनी है। If solute solute interaction are more then ionic mobility is less, as a result of this electrolytic conductance decreases, simple, ठीक है। तो आप इसको ऐसे ही लिख लेना, ठीक है ना। अब हम सोल्वेशन ऑफ आयंस पर आते हैं। सोल्वेशन ऑफ आयंस का मतलब क्या होता है, सुनिए। आपने सोल्यूट था, यही सोल्यूट था, आप फॉर एग्जांपल आपने इसको वाटर में डाल दिया, ठीक है। देखिए फॉर एग्जांपल सोल्यूट आपके पास ए बी था, सोल्यूट था आपके पास ए बी, ठीक है। आपने इसको पानी में डाल दिया, तो जैसे ही आपने इसको पानी में डाला, पानी में डालने के बाद ये आयंस में टूट गया। तो अब क्या होगा, ये जो ए पॉजिटिव आयंस थे, ठीक है, अब वाटर जो है बेटा, ये वाटर है आपका, ये भागकर इसके पास आया। वाटर को बड़ा बहुत प्यार होता है, जो भी चीज़ वाटर के अंदर जाती है भागकर वाटर उसके पास जाता है, तो ये वाटर इसके पास भाग कर गया, ठीक है। तो यहाँ पर क्या होगा बेटा, पार्शियल नेगेटिव होगा, इलेक्ट्रोनेगेटिविटी की वजह से यहाँ पर पार्शियल पॉजिटिव, ठीक है। इसी तरीके से पार्शियल नेगेटिव वाटर के अंदर ये होता है। तो अब क्या होगा, अब इस पोज-, इस पॉजिटिव और नेगेटिव में इंटरेक्शन होगा, तो यहाँ पर इनके बीच में इंटरेक्शन होगा, यहाँ से इसके बीच में इंटरेक्शन होगा, ये इंटरेक्शन होगा और ये इंटरेक्शन होगा। तो वाटर ने क्या किया, जैसे कोई चीज़ पानी में आई, ठीक है ना, उसने क्या कर दिया, उन आयंस को घेर लिया। क्या कर लिया, उन आयंस को घेर लिया। इसको बोलते हैं बेटा हम सोल्वेशन। क्या बोलते हैं, सोल्वेशन। अगर आप किसी भी सब्सटेंस को किसी सोल्वेंट में डालते हो तो सोल्वेंट के मॉलिक्यूल्स जो होते हैं वो सब्सटेंस के पार्टिकल्स को घेर लेते हैं, इसी को कहा जाता है सोल्वेशन। अगर ये सोल्वेशन ज़्यादा हुआ, ठीक है ना, अगर ये सोल्वेशन बढ़िया हुआ, ठीक है, तो बढ़िया होगा तो ये बॉन्ड भी बढ़िया बनेंगे। सोल्वेशन बढ़िया होने का मतलब क्या हुआ, ये बॉन्ड स्ट्रॉन्ग बनेंगे। और अगर ये बॉन्ड स्ट्रॉन्ग बन गए तो पहले ये जो ए पॉजिटिव क्या था, अकेला था, अब इसके साथ वाटर मॉलिक्यूल जुड़ गए, वाटर मॉलिक्यूल जुड़ गए तो ये भारी हो जाएगा। ये था वाटर में जाते ही ये बन गया तो भारी हो गया, भारी हो गया तो मूवमेंट क्या हो जाएगी, कम हो जाएगी। अगर मूवमेंट कम हो गई तो इलेक्ट्रोलाइटिक कंडक्टेंस भी क्या हो जाएगा, कम हो जाएगा। इसी तरीके से जो बी के पार्टिकल है इनको भी पानी घेर लेगा।
ठीक है, यहाँ से पानी घेर लेगा इनको, ठीक है। ये पार्शियल पॉजिटिव, ये partial negative, partial negative, partial positive, partial positive, partial negative, ठीक है। तो इसे कहते हैं बेटा सोल्वेशन। तो अगर सोल्वेशन ज़्यादा हुआ तो आयनिक मोबिलिटी क्या हो जाएगी बेटा, कम हो जाएगी। अगर सोल्वेशन ज़्यादा हुआ तो आयनिक मोबिलिटी कम हो जाएगी, और अगर आयनिक मोबिलिटी कम हो गई तो इलेक्ट्रोलाइटिक कंडक्टेंस भी कम हो जाएगा, ठीक है। आगे बढ़े, चलिए अब सोलवेंट सोलवेंट इंटरेक्शन बोलिए चाहे विस्कोसिटी ऑफ सॉल्यूशन बोलिए। देखिए मान लीजिए ये सोलवेंट था, ये आपका सोलवेंट है, ठीक है। अगर हम इनके बीच में इंटरेक्शन की बात करें, अगर ये इंटरेक्शन स्ट्रांग होगी, ठीक है ना, सोलवेंट और सोलवेंट में अगर इंटरेक्शन स्ट्रांग होगी तो क्या अब जो सोल्यूट के पार्टिकल्स थे या जो आयंस की बात करें सिंपली बेसिकली अगर हम आयंस की बात करें तो क्या वो इजीली इसमें से फ्लो कर पाएँगे बेटा? अगर इनके बीच इंटरेक्शन जो है सोलवेंट सोलवेंट के बीच अगर इंटरेक्शन ज़्यादा है तो क्या ये आयंस फ्रीली मूव कर पाएँगे? नहीं कर पाएँगे। और अगर फ्रीली मूव नहीं कर पा रहे तो इसकी आयनिक मोबिलिटी क्या होगी? कम होगी। और आयनिक मोबिलिटी कम होगी तो इलेक्ट्रोलाइटिक कंडक्टेंस भी क्या हो जाएगा? कम हो जाएगा। तो यही होती है आपकी विस्कोसिटी, ठीक है ना। तो सोलवेंट सोलवेंट इंटरेक्शन बोलिए चाहे विस्कोसिटी बोलिए, तो अगर विस्कोसिटी ऑफ सॉल्यूशन अगर ये ज़्यादा है, ठीक है, अगर ये ज़्यादा हुई तो आयनिक मोबिलिटी क्या हो जाएगी? कम हो जाएगी। और अगर आयनिक मोबिलिटी कम हुई, अगर आयनिक मोबिलिटी कम हुई तो इलेक्ट्रोलाइटिक कंडक्टेंस भी क्या हो जाएगा बेटा? कम हो जाएगा। इलेक्ट्रोलाइटिक कंडक्टेंस भी क्या हो जाएगा? कम हो जाएगा, ठीक है। टेम्परेचर वाला फैक्टर मैंने अभी बताया था आपको, अगर हम टेम्परेचर बढ़ाएँगे तो काइनेटिक एनर्जी ऑफ आयंस बढ़ेगी, और काइनेटिक एनर्जी बढ़ने का मतलब आयनिक मोबिलिटी बढ़ेगी।
और अगर आयनिक मोबिलिटी बढ़ी तो इलेक्ट्रोलाइटिक कंडक्टेंस भी बढ़ेगा। तो ये चार फैक्टर हैं बेटा, ठीक है, नोट कर लीजिए, स्क्रीनशॉट ले लीजिए, बाद में कर लेना, ठीक है, जैसा आपको ठीक लगे। अब हम इन दोनों में जितना ही समझाया है इसको डिफरेंस करके लिख देते हैं, आज तक पूछा नहीं गया है लेकिन ये आ सकता है। तो मेटेलिक कंडक्टेंस किसकी वजह से होता है? It is due to flow of electrons, it is due to flow of electrons, ये इलेक्ट्रॉन्स की फ्लो की वजह से होगा। और ये किसकी वजह से होगा? It is due to flow of ions, it is due to flow of ions. Metallic conductor में जो मेटेलिक कंडक्टर्स होते हैं बेटा, इसमें कोई डिकम्पोजिशन नहीं होती सब्सटेंस की, substance does not undergo, substance does not undergo, substance does not undergo decomposition. और इसमें क्या होगा? सब्सटेंस डिकम्पोजिशन शो करेगा, substance undergoes, substance undergoes decomposition. Metallic conductance में क्या होता है, अगर हम टेम्परेचर बढ़ाते हैं, टेम्परेचर बढ़ाने से क्या होता है, रेजिस्टेंस बढ़ता है, रेजिस्टेंस बढ़ने से मेटेलिक कंडक्टेंस क्या होता है, कम होता है। वही अगर हम यहाँ पर बात करें, अगर हम टेम्परेचर बढ़ाएँ, टेम्परेचर बढ़ाने से आयनिक मोबिलिटी बढ़ती है, काइनेटिक एनर्जी बढ़ने की वजह से आयनिक मोबिलिटी बढ़ती है, और अगर आयनिक मोबिलिटी बढ़ती है तो इलेक्ट्रोलाइटिक कंडक्टेंस क्या होता है, बढ़ता है। इसमें मैटर फ्लो नहीं करता, matter does not flow, matter does not flow. और अगर हम यहाँ पर बात करें तो इसमें मैटर फ्लो करता है, मैटर फ्लोज, ठीक है।
अब देखिए, अब ये जो इलेक्ट्रोलाइटिक कंडक्टेंस होता है इसको हम कैसे कैलकुलेट करते हैं, ठीक है ना। इसको कैलकुलेट करने के लिए जो सेल बनी है उस सेल को हम क्या बोलते हैं, conductivity cell. और वो सेल कैसी होती है देखने में आप देख लीजिए, इस तरीके की सेल होती है। ये थ्री डी में होता है, मैंने टू डी में बनाया है, ये थ्री डी में है, ठीक है ना। हमें जिस इलेक्ट्रोलाइट का या जिस सॉल्यूशन का, हमें जिस सब्सटेंस का इलेक्ट्रोलाइटिक कंडक्टेंस कैलकुलेट करना है उसको हम यहाँ पर रखेंगे, ठीक है ना। अब ये जो प्लेट्स हैं, इस एक प्लेट का एरिया मान लीजिए ए वन है, इस प्लेट का एरिया है ए टू, ये सेम भी हो सकता है, डिफरेंट भी हो सकता है, ठीक है। और ये जो लेंथ होती है ये होती है एल, एल लेंथ के हम सब्सटेंस लेते हैं जिसके अंदर इलेक्ट्रोलाइटिक सॉल्यूशन को फिल किया जाता है। तो इसका यूज कहाँ पर करते हैं हम, इलेक्ट्रोलाइटिक कंडक्टेंस फाइंड करने के लिए। It is used to find electrolytic conductance. अब इससे रिलेटेड बहुत सारी टर्म आएंगी बेटा, ठीक है ना। जब भी हम, जब हम conductivity cell पढ़ते हैं तो इसमें बहुत सारी टर्म होती है कि conductivity क्या होती है, रेजिस्टेंस और रेजिस्टिविटी तो आपको पता है, कंडक्टेंस क्या होता है, conductivity क्या होती है, molar conductivity क्या होती है। अब इनके बारे में हमें पढ़ना, लेकिन उससे पहले देखिए ये जो ए वन और ए टू है ये है आपके एरिया ऑफ क्रॉस सेक्शन, ठीक है। अब देखो मैं कह रहा हूँ, अब देखो ये सिलेबस की बात नहीं है, आपको ये एंट्रेंस के पर्पज से बात बता रहा हूँ, ठीक है ना। अब मान लीजिए, अब ये जो टू डी में आपको दिख रहा होगा कि जब भी आप सॉल्यूशन डालोगे तो वो दोनों इलेक्ट्रोड को जितना यहाँ से टच करेगा उतना यहाँ से टच करेगा, लेकिन थ्री डी में ऐसा नहीं होगा। थ्री डी में ऐसा नहीं होगा बेटा, ऐसा हो सकता है कि सॉल्यूशन जो है वो इसके इतने पार्ट को टच करे और इसके पूरे पार्ट को टच करे, ठीक है ना, ऐसे बन जाए, ठीक है ना, जैसे मैं कह रहा हूँ ऐसे, ठीक है ना। तो जो सॉल्यूशन है बेटा वो ऐसे टच कर रहा है, ऐसा हो सकता है, ठीक है ना, डिपेंड करता है। तो आपको क्या करना है हमेशा, इतने ये जो पार्ट है ये कॉमन पार्ट है ना, ये कॉमन पार्ट है, तो आप कॉमन एरिया लोगे, तो कॉमन एरिया किसके साथ आएगा, जिस प्लेट का एरिया कम होगा। तो अगर हम इसकी बात करें तो यहाँ पर ये कॉमन एरिया था ना, ये वाला कॉमन एरिया है, तो, तो इस प्लेट का एरिया लेंगे ए वन, ठीक है, ये है ए टू, तो हम एरिया ए वन कंसिडर करेंगे। तो ऑलवेज टेक कॉमन एरिया, ठीक है ना, ऑलवेज टेक, सिलेबस में कोई ज़रूरत नहीं इसकी, कॉमन एरिया। मान लीजिए that if, if A one is greater than A two, कौन सा एरिया लोगे, then take A to, जो सा एरिया छोटा होगा। If A one less than A two, मान लीजिए अब की बार ए वन प्लेट का एरिया कम है तो जिसका कम है वो लोगे, ठीक है, तो ये होती है बेटा conductivity cell. इससे आपके सिलेबस में कोई क्वेश्चन नहीं पूछा जाएगा। अब आपसे जो क्वेश्चन पूछे जाएंगे अब हम उस पर आते हैं, ठीक है ना, कि कंडक्टेंस क्या होता है। ठीक है, रेजिस्टेंस सभी ने पढ़ा होगा, रेजिस्टेंस सभी ने पढ़ा होगा, ठीक है ना। तो देखो उल्टा सिंपल भाषा में डिफाइन करना है, रेसिप्रोकल ऑफ रेजिस्टेंस, सिंपल। ठीक है, तो लिखोगे द रेसिप्रोकल ऑफ, फिजिक्स में आएगा आपका ये डिटेल में, the reciprocal of resistance is known as conductance. The reciprocal of resistance is known as conductance. इसको हम G से लिखते हैं, तो G बराबर है वन अपॉन आर। तो ये होता है आपका कंडक्टेंस। तो इसकी अगर हम यूनिट बात करें तो यूनिट क्या हो जाएगी इसकी, ओम इनवर्स, या बोल सकते हो मो, और एक और होती है बेटा साइमन। साइमन को हम इसकी एसआई यूनिट मानते हैं, ठीक है ना। ये वाली जो है इसको हम इसकी एसआई यूनिट मानते हैं। रेजिस्टेंस का आपको पता ही होगा, रेजिस्टेंस का फॉर्मूला क्या होता है बेटा, R is equal to rho L by A, R is equal to rho L by A. अब एक टर्म होती है cell constant, cell constant G star से इसको हम लिखते हैं। ये क्या होती है, ये जो एल बाई ए वाला फैक्टर है ये होता है आपका cell constant. तो किसी भी सेल के लिए ये वैल्यू फिक्स होती है, for a particular cell, for a particular cell, for a particular cell it has fixed value. एक पर्टिकुलर सेल के लिए इसकी वैल्यू फिक्स होती है, ठीक है। और रो क्या होती है, रेजिस्टिविटी होती है, वेयर रो है रेजिस्टिविटी, एल लेंथ, जिसमें हमने देखो अभी conductivity cell में दिखाया था, ठीक है ना, ये होगी एल लेंथ और ए हो गया आपका area of cross section. Circular cross section का मतलब सर्कुलर एरिया लेना है बेटा, ठीक है। नोट कीजिए इसको जल्दी बेटा, एक बार एक मिनट नोट कर।
चलिए बेटा थोड़ा अर्जेंट कॉल था, चलिए ठीक है। हाँ जी, अब conductivity देखियो, अगर आप कंडक्टेंस पढ़ते हो तो टेंस टेंस फीलिंग आ रही है ना, उसी तरीके से अगर conductivity पढ़ते हो तो क्या फीलिंग आएगी, रेजिस्टिविटी, ठीक है। तो सॉरी conductivity क्या होगी, रेसिप्रोकल ऑफ रेजिस्टिविटी, तो लिखोगे the reciprocal of The reciprocal of resistivity, the reciprocal of resistivity is known as conductivity. यहाँ से बेटा एक ज़बरदस्त रिलेशन निकल के आता है, वो रिलेशन भी आपसे डायरेक्ट पूछा जाता है और न्यूमेरिकल को सोल्व करने में वो काम आता है। ठीक है, देखिए जैसे conductivity को हम कैसे लिखते हैं, के is equal to हो गया वन बाय रो। ठीक है, ये तो हो गई हमारी conductivity. ठीक है, इसकी यूनिट की बात करें तो रेजिस्टिविटी, रेजिस्टिविटी की यूनिट होती है बेटा ओम मीटर, तो इसकी हो जाएगी ओम इनवर्स मीटर इनवर्स। और ओम इनवर्स को हम क्या लिख सकते हैं, साइमन, तो साइमन पर मीटर या फिर साइमन पर सेंटीमीटर। इस चैप्टर में जो यूज करेंगे बेटा वो हम साइमन पर सेंटीमीटर वाली यूज करेंगे। ठीक है, अब देखिए अगर मैं बोल रहा हूँ R is equal to rho L by A है, ठीक है, इसी चीज़ को मैं ऐसे लिख सकता हूँ वन बाई रो, इसको इस तरफ ले आए, रेजिस्टेंस को इस तरफ ले आओ, one by R into L by A. ठीक है, तो ये वन बाई रो क्या हो जाएगी, conductivity हो जाएगी के, इस आर को मल्टीप्लाई कर दो इधर आर और ये एल बाई ए, तो ये एक रिलेशन बन गया आपका। एल बाई ए क्या होता है, cell constant जी स्टार। तो इस रिलेशन को बेटा ओरली याद रखना, conductivity इनटू रेजिस्टेंस बराबर है cell constant जी स्टार। ठीक है, इस रिलेशन को याद रखना, नोट कीजिए जल्दी से। ठीक है, फिर आगे बढ़ते हैं। चलिए ठीक है, ये एक इम्पोर्टेंट रिलेशन है, इस पर क्वेश्चन भी करेंगे आज हम। ठीक है, अब आती है बेटा molar conductivity. ठीक है ना, molar conductivity. तो देखो molar conductivity क्या होती है, molar conductivity एक स्टैंडर्ड डेफिनेशन भी है, नहीं तो सिंपल भाषा में बात करें एक मोल इलेक्ट्रोलाइट की वजह से, देखो आप एक सिंपल समझिए, अब ये जो conductivity cell ली थी आपने, इसके अंदर आप क्या करो, जो सॉल्यूशन ले रहे हो उसका वन मोल ले लीजिए। क्या ले लीजिए? वन मोल, ठीक है ना। एक मोल इलेक्ट्रोलाइट आपने ले लिया, ठीक है। मान लीजिए वॉल्यूम है इसका वी लीटर, वॉल्यूम कितना है? We litre. तो इस वी लीटर के अंदर आपने एक मोल ले लिया, तो इसकी जो conductivity होगी उसको बोलते हैं molar conductivity. क्या बोलते हैं उसको हम? molar conductivity, ठीक है। तो ये बेटा इसकी जो डेफिनेशन है ये स्टैंडर्ड डेफिनेशन है, ठीक है ना, क्योंकि आपको यही डेफिनेशन लिखनी पड़ेगी तभी आपको नंबर मिलेगा। देखिए molar conductivity of a solution क्या है, ये conductance of the volume V, V volume आपने लिया सॉल्यूशन का, जिसके अंदर क्या है, एक मोल इलेक्ट्रोलाइट है, इसको हमने कहाँ रखा, दो इलेक्ट्रोड्स के बीच में रखा, ठीक है ना, जिसका एरिया ऑफ क्रॉस सेक्शन हमने मान लिया ए, और उनके बीच में यूनिट लेंथ, ये जो एल है वो हमने फिक्स कर दी, वो कितनी है बेटा, वन मीटर, ठीक है। तो इसका जो फॉर्मूला होता है इसको हम जो डिनोट करते हैं वो डिनोट करते हैं बेटा हम इस तरीके से, लैम्डा भी बना सकते हैं और ये उल्टा वी भी बना सकते हैं। तो इसका जो फॉर्मूला आता है, थोड़ा सा नीचे लिखते हैं इसको, के इंटू, यहाँ पर जो conductivity लोगे ये साइमन पर सेंटीमीटर में लेनी है, ध्यान रखना, into thousand by M, M, ये होगी आपकी मोल पर लीटर, ठीक है ना। तो ये फॉर्मूला हो गया, इसको आप ध्यान रखोगे, सिंपली भाषा में लिखोगे molar conductivity बराबर है conductivity into thousand by M. Simple भाषा में आपको ध्यान क्या रखना है कि यहाँ पर जो आप ये conductivity प्लेस करोगे बेटा ये साइमन पर सेंटीमीटर में होनी चाहिए। किसमें होनी चाहिए? साइमन पर सेंटीमीटर में होनी चाहिए, ठीक है। अब इसकी यूनिट्स की बात कर लें तो अगर आप इसे सेंटीमीटर में लोगे तो इसकी यूनिट आएगी siemens centimetre square per mole, siemens centimetre square per mole, ठीक है ना। इसको हम एक काम करते हैं, इस वाले को हम सिंपली एम ही लिख देते हैं, ठीक है ना, क्योंकि मोल पर लीटर होता है, ठीक है, उसको हम मोल पर मीटर क्यूब में भी कन्वर्ट कर सकते हैं, मोल पर सेंटीमीटर क्यूब में भी कन्वर्ट कर सकते हैं, ठीक है ना। तो उससे इसकी यूनिट क्या आएगी, siemens centimetre square per mole. अगर आप इसको यहाँ पर मोल पर सेंटीमीटर क्यूब में रखते हैं, ठीक है, तो उसको कन्वर्ट करके वो सब आपको जरूरत नहीं कन्वर्ट करने की फैक्टर की, आपको सिंपली एक फॉर्मूला बताता हूँ क्योंकि चीज़ों को हमें सिंपल करना है, कंफ्यूज नहीं होना है, ठीक है ना। तो ये फॉर्मूला तब काम करेगा जब conductivity किस में होगी आपकी, साइमन पर सेंटीमीटर में, और मोलैरिटी जो है मोल पर लीटर में होगी, ठीक है ना। मोलैरिटी लिखना चाहो तो लिख सकते हो, ऐसी भी रहने दो, कोई दिक्कत नहीं, ठीक है। चलिए तो अब कुछ न्यूमेरिकल्स करते हैं, कुछ क्वेश्चंस करते हैं, ताकि जितना ये पढ़ाई थोड़ा क्लियर हो आप लोगों को। देखिए conductivity of point zero two molar solution of KCL, जो भी दे रखी, ये मोलैरिटी दे रखी है आपको, मोलरिटी कितनी है? पॉइंट जीरो टू मोलर, ठीक है। Of KCl at 298 Kelvin is conductivity, conductivity K 0.0248 Siemens per centimetre, Siemens per centimetre. Molar conductivity निकालनी है तो क्या लिखोगे? वी नो दैट फॉर्मूला में पता है molar conductivity बराबर है K into thousand by M, K into thousand by M, ठीक है। ये फॉर्मूला हमारे पास है, बस वैल्यूज रख दीजिए आप। के की वैल्यू कितनी है बेटा? Point zero two four eight into thousand, molarity कितनी है इसकी? पॉइंट टू, ठीक है। इस पॉइंट को हटाएँगे तो नीचे क्या आएगा? टेन आएगा, ठीक है। इस पॉइंट को हटाएँगे, सॉरी टेन नहीं, टेन थाउजेंड, ठीक है। इस पॉइंट को हटाएँगे टेन आएगा, ये कैंसिल आउट यहाँ से, इससे ये कैंसिल आउट, ठीक है। तो ये कितना आ जाएगा? वन टू फोर। अब यूनिट लिखोगे इसकी साइमन सेंटीमीटर स्क्वायर पर मोल, ठीक है ना। तो यहाँ भी साइमन सेंटीमीटर स्क्वायर पर मोल लिखते रहना, ये मैंने आपको हमेशा बताया है। और जब फाइनल आंसर आ जाए तो इसको बॉक्स में बंद करोगे, ठीक है, और लिखोगे आंसर, ठीक है। सिंपल क्वेश्चन है, ठीक है बच्चों। चलिए बेटा अब आगे बढ़ते हैं। अगला question, resistance of a conductivity cell containing molarity कितनी दे रखी है बेटा? इसको हम क्या लिख सकते हैं? टेन की पावर माइनस थ्री, ठीक है। और कंडक्टिव रेजिस्टेंस आपको दे रखा है कितना? फिफ्टीन हंड्रेड ओम, ठीक है। और आपको what is the cell constant आपको निकालना है, conductivity दे रखी है, conductivity point one four six into ten is the power minus three siemens per centimetre. ये जो डेटा है ये गिवन है, ये डेटा जो है ये गिवन है। तो इसको पेपर में जब सोल्व करोगे क्वेश्चन को तो आप पहले लिखोगे गिवन, ठीक है, अब देखो आपको क्या निकालना है बेटा, cell constant निकालना है, ठीक है, और रेजिस्टेंस और conductivity दे रखा है। तो मैंने अभी आपको थोड़ी देर पहले एक फॉर्मूला बताया था, conductivity इनटू रेजिस्टेंस बराबर है cell constant. ठीक है, तो conductivity की वैल्यू कितनी है, 0.146 into ten raise the power minus three. Resistance कितना है इसका, 1500, ये आ जाएगा आपके पास cell constant. तो इसको सोल्व करोगे, cell constant बराबर है, यहाँ से आएगा ये 10 के एक काम करते हैं, ये 146, ठीक है, इंटू यहाँ से 10 की पावर नीचे 10,000 आएगा, तो ऊपर लिखोगे तो minus three minus three six, ten की पावर माइनस सिक्स लिख सकते हैं, इंटू 1500, तो ये, ये कितना आ जाएगा, 146 मल्टीप्लाई बाय 15 इंटू 10 की पावर माइनस फोर। ठीक है, अच्छा cell constant की यूनिट क्या होगी बेटा, एल बाय ए होता है। cell constant क्या होता है, L by A, metre inverse. लेकिन यहाँ पर जो conductivity है वो सेंटीमीटर में है, तो सेंटीमीटर इनवर्स। ठीक है ना, इसको मैं करा दूंगा। अब इसको मल्टीप्लाई कर लेते हैं एक बार जल्दी से, 2190 यानी कि 219 इंटू टेन की पावर माइनस थ्री सेंटीमीटर इनवर्स। देखिए बेटा कहीं कोई मिस्टेक तो नहीं है, अगर कैलकुलेशन में कोई मिस्टेक होगी तो उसके जिम्मेवार आप होगे, मैं नहीं, इस चीज़ का आप ध्यान रखोगे, ठीक है ना। ठीक है, आंसर मैच करा लेते हैं एक बार एनसीईआरटी से, फिर भी इसका आंसर दे ही नहीं रखा है, चलो कोई नहीं, यही आएगा जो भी होगा। चलिए आगे बढ़ते हैं। अब देखिए ये बड़ा सा क्वेश्चन है, ठीक है ना, एनसीईआरटी का सोल्ड एग्जाम्पल है, ठीक है। अगर आप इसे एनसीईआरटी वाले मेथड से करोगे तो बहुत दिक्कत होगी, मैं आपको बहुत सिंपल सा तरीका बताता हूँ। देखिए पहले हम लिख लेते हैं, देखिए सुनिए पहले, resistance of a conductivity cell filled with, आपको मोलरिटी एम वन कितनी दे रखी है, 0.1, ठीक है, of KCL solution is 100 ohm, resistance कितना दे रखा है इसका, 100 ओम दे रखा है।
अब क्या हुआ, सेम सेल है, उसने बोला है सेम सेल, इसी सेल के अंदर अगर हम केसीएल सॉल्यूशन की कंसंट्रेशन चेंज कर दें, यानी कि M2 हो गया हमारा 0.02 मोल पर लीटर, ठीक है, तो इसका रेजिस्टेंस हो जाता है बेटा 520 ओम, इसका रेजिस्टेंस कितना हो जाता है, 520 ओम हो जाता है, ठीक है। आपको बताना है इसकी conductivity और molar conductivity कि कब बतानी है, जब कंसंट्रेशन कितनी हो गई 0.02, ठीक है ना। जब आपने इस सेल को इस फॉर्मेट में कर दिया, मीन्स इस सेल की कंसंट्रेशन बदल दी तो ये चीज़ आ गई, तो आपको बताना है इसकी conductivity और molar conductivity क्या होगी, जबकि आपको इसकी conductivity के वन दे रखी है 1.29 साइमन पर मीटर, 1.29 साइमन पर मीटर। अब मेरी बात ध्यान से सुनना, देखो हमें पता है, we know that conductivity into resistance बराबर है cell constant, ये होता है। और हमें पता है कि एक सेल का कब cell constant हमेशा फिक्स रहता है, जब तक सेल को आप नहीं बदलोगे उसका cell constant नहीं बदलेगा। तो इस सेम सेल बोल रखा है, एक ही सेल की बात हो रही है, तो यानी कि इस सेल का cell constant सेम है, तो ये वाला फैक्टर कांस्टेंट है। तो यहाँ से आप क्या लिख सकते हो, क्या इस इक्वेशन को हम ऐसे नहीं लिख सकते, K one into R one is equal to K two into R two. अगर किसी बच्चों को ये वाला समझ में नहीं आया, इलेवंथ क्लास में आपने बॉयल्स लॉ वो पढ़े होंगे, ठीक है ना, P V is equal to constant, तो वहाँ से हम लिखते थे P one V one is equal to P two V two. जब भी समझ ना आया हो तो इसको दो बार लिखो, ठीक है ना, एक बार इस इक्वेशन को इसके लिए लिखो, एक बार इस इक्वेशन को इसके लिए लिखो, ठीक है, और दोनों को इक्वेट कर दो तब भी ये आ जाएगा, ठीक है। तो चलिए अब conductivity कितनी दे रखी है, 1.29, रेजिस्टेंस कितना है 100, के टू हमें निकालना है, रेजिस्टेंस कितना है 520, ठीक है। तो इसको अगर हम सोल्व करें तो के टू क्या आ जाएगा बेटा हमारे पास, के टू आ जाएगा 129 अपॉन 520। इसकी यूनिट क्या होगी, साइमन पर मीटर। क्या आएगी, साइमन पर मीटर। तो इसको डिवाइड कर लेते हैं, फिर सेंटीमीटर में कन्वर्ट कर देंगे। 129 डिवाइड बाय 520, ये आ जाएगी 0.248 साइमन पर मीटर। अब इसको सेंटीमीटर में कन्वर्ट करना है तो कैसे करोगे, ठीक है, डिवाइड कर दोगे 100 से, ठीक है। तो डिवाइड करने के बाद एक तरीके से आप इस इक्वेशन को पहले ऐसे लिख लीजिए, 2.48 इंटू टेन की पावर माइनस वन, ये आ गया साइमन पर मीटर। सेंटीमीटर में कितना हो जाएगा, 100 से डिवाइड करोगे तो 2.48 इंटू टेन की पावर माइनस थ्री साइमन पर सेंटीमीटर। क्योंकि molar conductivity भी तो निकालनी है, तो molar conductivity निकालने के लिए हमें क्या चाहिए, सेंटीमीटर में चाहिए, ठीक है ना।
तो molar conductivity का फॉर्मूला लगा दीजिए। We know that molar conductivity बराबर है के इंटू थाउजेंड, अब की बार के टू लिख लेते हैं यहाँ पर बाय एम टू, तो ये कितनी आई value, two point four eight, two point four eight into ten की power minus three into thousand, M two कितना है point zero two, point zero two. देखो इससे बेटा ये कैंसिल आउट, पॉइंट से पॉइंट कैंसिल आउट, ठीक है, तो ये कितना आ जाएगा, टू से कैंसिल आउट करोगे तो वन टू फोर, यूनिट क्या हो जाएगी साइमन सेंटीमीटर स्क्वायर पर मोल। ये यूनिट यहाँ भी लिखनी है, मैं आपको पहले भी समझा चुका हूँ क्यों लिखनी है, ठीक है। एक लास्ट क्वेश्चन देखते हैं। अगली जो हमारी क्लास होगी बेटा उसमें हम डिस्कस करेंगे कि डाइल्यूशन का क्या इफेक्ट होता है conductivity पर, molar conductivity पर, डी बाई हकलोन सागर इक्वेशन, ठीक है, और उस वहीं से क्यों हमें कोलराउश लॉ की ज़रूरत पड़ी, ठीक है, तो वो अगली क्लास का कंटेंट होगा। और एक क्लास हमारी बैटरी कोरोजन पर रहेगी, या तो एक में बैटरी रहेगी, हाँ एक ही में कर लेंगे बैटरी और कोरोजन, ठीक है ना। बैटरी में क्या याद ही करना है, मैं आपको डेटा दे दूंगा, बता दूंगा, ठीक है ना। बैटरी का डेटा मैं यहीं पर आपको दे दूँगा, आप नोट्स बना लेना, ठीक है ना, कोरोजन में समझा दूंगा। तो दो क्लास और लगेंगी अभी। चलिए ये आसान सा क्वेश्चन है बस ये ऐसा, और ये सारे क्वेश्चन बेटा बोर्ड में आए हैं, ठीक है ना। बस इस क्वेश्चन के लिए दिक्कत क्या है, इसमें कैलकुलेशन के मार्क्स है, तीन नंबर का क्वेश्चन आया हुआ आपका बोर्ड में ये, ठीक है ना। देखिए तो कैलकुलेशन आपको करने में समझा देता हूँ, ठीक है ना। आपको इसमें रेजिस्टिविटी निकालनी है, conductivity निकालनी है और molar conductivity. डेटा आपको दे रखा है, रेजिस्टेंस आपको दे रखा है बेटा, गिवन जो है point zero five mole per litre, ये रेजिस्टेंस दे रखा है। डायमीटर दे रखा है बेटा, तो रेडियस क्या हो जाएगा, डी बाई टू हो जाएगा, यानी कि one by two centimetre. Length आपको दे रखी है फिफ्टी सेंटीमीटर। तो एरिया कैसे निकालोगे बेटा, यहाँ से पाई आर स्क्वायर से, पाई आर स्क्वायर करोगे, आर की वैल्यू वन बाई टू, यहाँ से आपका एरिया आ जाएगा pi by four centimetre square, ठीक है। तो यहाँ से रेजिस्टिविटी निकाल लोगे बेटा, we know that R is equal to, R is equal to rho L by A. तो यहाँ से रेजिस्टिविटी क्या आ जाएगी, R into A by L. Resistive, resistance कितना दे रखा है, point zero five, area three point one four divided by four, ठीक है। लेंथ कितनी दे रखी है, फिफ्टी सेंटीमीटर, तो इसकी यूनिट क्या आ जाएगी, ओम सेंटीमीटर, ठीक है। जब आप इसको कैलकुलेट करोगे, ठीक है, तो कैलकुलेट करने के बाद ये आपकी रेजिस्टिविटी आ जाएगी बेटा, ठीक है। ये सारे ये आंसर मैंने इसलिए लिख रखे थे ताकि आप बाद में कर लो, ठीक है। रेजिस्टिविटी कैलकुलेट करोगे ये आ जाएगी। रेजिस्टिविटी निकालने के बाद conductivity को कैसे निकालोगे, वन बाय रो, ये आ जाएगी conductivity. और फिर molar conductivity के लिए ये जो conductivity आई है इसको इस फॉर्मूले में प्लेस कर दोगे, मोलरिटी आपको दे रखी है, सोल्व करने के बाद ये फॉर्मूले आपके पास आ जाएंगे। मोलरिटी दे रखी ना, हम्म, हम्म, पॉइंट मोलरिटी आपको दे रखी है, यहाँ लिख देते हैं, मोलरिटी की वैल्यू दे रखी है आपको point zero five mole per litre, ठीक है। तो बस इसको सोल्व कर लेना बेटा, ये आपके आंसर आ जाएंगे, ठीक है ना। कैलकुलेशन के मार्क्स और इसमें कुछ नहीं है, ठीक है। तो आज की क्लास बड़ी सिंपल सी थी, इसमें कुछ था नहीं, थ्योरेटिकल टॉपिक था। तो अगली क्लास बहुत इंटरेस्टिंग होने वाली है। कोलराउश काफ़ी इंपॉर्टेंट टॉपिक है और कोलराउश से डायरेक्ट नीट में क्वेश्चन आते हैं, ठीक है ना। सिंपल जो आप पढ़ोगे वही नीट में, बस एक इक्विवेलेंट कंडक्टेंस का टॉपिक होता है वो अलग से पढ़ा देंगे आपको, ठीक है। तो अगली बार इसका डाइल्यूशन के साथ molar conductivity पर क्या इफेक्ट पड़ेगा, लिमिटिंग पर क्या इफेक्ट पड़ेगा, फिर कोलराउश लॉ पढ़ाना तो आज ही था बेटा उसको, लेकिन ये सोच रहा हूँ अगर उसको आज पढ़ाऊंगा, ठीक है ना, तो उसके साथ साथ कोलराउश लॉ पढ़ाना पड़ेगा, तो क्लास ज़्यादा लंबी हो जाएगी कहीं, ठीक है ना। तो ठीक है, इतना कोई दिक्कत नहीं है, ठीक है ना, क्योंकि वो पढ़ाने का मतलब है कोलराउश लॉ उसके साथ पढ़ाना, ठीक है। चलिए तो बेटा सेशन आप लोगों को पसंद आया तो इसे शेयर जरूर करें और चैनल अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया सब्सक्राइब जरूर करें, आप लोगों के लिए काफ़ी मेहनत की जा रही है, ठीक है ना। आपको कोई भी डाउट होता है तो बेटा आप चैट सेक्शन में प्लेस कर सकते हो, मैं जब क्लास चलती है तो मैं कमेंट्स देखता रहता हूँ आपके, ठीक है। ओके बच्चों, अब अभी तक जितना हुआ अगर पढ़ने में मज़ा आ रहा हो तो बेटा कमेंट जरूर करें, मुझे भी बताएं ना आप लोगों को समझ आ रहा है या नहीं आ रहा, इंटरेक्शन भी तो होना चाहिए, तो वो मैं चैट के थ्रू चेक कर लेता हूँ। तो मुझे आप बताएं आपको पढ़ने में समझ आ रहा है या नहीं आ रहा, आपको कोई इंप्रूवमेंट चाहते हो, कोई आपको कोई सजेशन हो उसे भी शेयर करें, ठीक है। Okay guys, this is for today, thank you, bye bye, take care.